नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। चर्चा की जाएगी कक्षा सात, हमारा अतीत का पाठ नंबर दस, अठारहवीं शताब्दी में नए राजवंश जो हुए थे या नए राजनैतिक गठन के अभ्यास प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे। आइए चर्चा शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रतिदिन किसी न किसी एक कक्षा पर चर्चा की जाती है और उसके साथ साथ उसके अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा की जाती है। आइए चर्चा शुरू करते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है कि फिर से याद करें, निम्नलिखित में मेल बैठाइए। सूबेदार सूबेदार जैसे आप लोग जानते हैं कि सूबेदार मुगलों के समय प्रांतीय क्या होते थे, संरक्षक होते थे या नहीं, प्रांतीय सूबेदार होते थे। उसके बाद फौजदार फौजदार की अगर बात करें तो यह एक मुगल सैन्य कमांडर हुआ करते थे, एक मुगल सैन्य कमांडर। उसके बाद इजारादार इजारादार की अगर हम बात करें तो यह एक राजस्व कृषक के रूप में कार्य करते थे। और उसके बाद अगर हम बात करें मिस्र की, जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा था कि जो सिखों के, जो सिख योद्धाओं के समूह होते थे उसे मिस्र कहा जाता था। चौथ मराठाओं द्वारा लिया जाने वाला क्या था, कर था। चौथ क्या था, मराठाओं द्वारा लिया जाने वाला कर। और उसके बाद अगर हम चर्चा करें कुनबी, कुनबी की अगर हम बात करें तो यह मराठा कृषक योद्धा हुआ करते थे। और साथ ही साथ उमरा की अगर बात करें तो ये मुगल साम्राज्य में या शासन में या राज दरबार में उच्च अभिजात हुआ करते थे। आइए फिर से एक बार इनका मिलान जो सात वाले लिखेंगे वो इस तरीके से लिखेंगे। सूबेदार, प्रांतीय सूबेदार, फौजदार एक मुगल सैन्य कमांडर, इजारेदार एक राजस्व कृषक, मिस्ल सिख योद्धाओं का समूह, चौथ मराठाओं द्वारा लगाया गया कर, कुनबी मराठा कृषक योद्धा, उमरा उच्च अभिजात। इसके बाद देखें प्रश्न नंबर दो था, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। औरंगजेब ने डॉट डॉट में लंबी लड़ाइयाँ लड़ी। आप लोगों ने देखा था औरंगजेब ने दक्कन में लंबी लड़ाइयाँ लड़ी थी। उसके बाद आप लोग देखें खो है, उमरा और जागीरदार मुगल डॉट डॉट के शक्तिशाली अंग थे। मुगल साम्राज्य यहाँ पर आप लोगों को लिखना है, मुगल साम्राज्य के क्या थे, एक शक्तिशाली अंग थे। उमरा और जागीरदार मुगल साम्राज्य के शक्तिशाली अंग थे। उसके बाद आसफ जहाँ ने हैदराबाद राज्य की स्थापना अठारहवीं शताब्दी में की। आप लोग यहाँ पर लिख देंगे अठारहवीं शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी में की। उसके बाद अवध राज्य का संस्थापक अगर हम बात करें तो अवध राज्य का जो संस्थापक था वो सादत खां था, सादत खां। इसके बाद हम प्रश्न नंबर तीन पर चर्चा करेंगे। आप लोगों को ये भरना है, पहले वाले में दक्कन जैसे कि आप लोगों ने देखा, दूसरे में साम्राज्य, तीसरे में अठारहवीं शताब्दी और घ वाले में सादत खां आप लोगों को भरना है। ये प्रश्न नंबर तीन सही या गलत बताना है। नादिर शाह ने बंगाल पर आक्रमण किया, बिल्कुल गलत है। नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचालीस में दिल्ली में आक्रमण किया था। प्रश्न ख था, सवाई राजा जयसिंह ने, जयसिंह इंदौर के शासक थे, यह भी कथन गलत है। सवाई राजा जयसिंह जो थे यह आमेर के शासक हुआ करते थे। उसके बाद प्रश्न गौ था, गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे, यह बिल्कुल सत्य कथन है। और उसके बाद अगर देखें पुणे अठारहवीं शताब्दी में मराठों की राजधानी बनाई, यह भी सत्य कथन है। उसके बाद आइए देखें प्रश्न नंबर चार, सादत खां के पास कौन कौन से पद थे? सादत खान के पास निम्नलिखित पद थे, सूबेदारी, फौजदारी, दीवानी, तीन ही प्रकार के पद सादत खां के पास थे। प्रश्न नंबर पाँच, अवध और बंगाल के नवाबों ने जागीरदारी प्रथा को हटाने की कोशिश क्यों की? अवध और बंगाल के नवाबों ने जागीरदारी प्रथा को निम्न कारणों से हटाने की कोशिश की। नंबर एक, दोनों नवाब मुगल शासन के प्रभाव को कम करना चाहते थे। नंबर दो चीज राजस्व के पुनर्निर्धारण के लिए। नंबर तीन चीज अपने विश्वस्त लोगों की नियुक्ति के लिए। नंबर चार, जमींद्वारा जमींदारों द्वारा लगाए जाने वाले धोखाधड़ी को रोकने के लिए, जमींदारों द्वारा की जाने वाली धोखाधड़ी के लिए। प्रश्न नंबर छः, अठारहवीं शताब्दी में सिखों को किस प्रकार संगठित किया गया? अठारहवीं शताब्दी में कई योग्य नेताओं के नेतृत्व में सिखों ने अपने आप को जत्थों और बाद में मिसलों में संगठित किया। इन जत्थों और मिसलों की संयुक्त सेनाएँ दल खालसा कहलाती थी। उन दिनों दल खालसा बैसाखी की और दिवाली पर अमृतसर में मिलता था। इन बैठकों में वे सामूहिक निर्णय लेते थे, जिसे गुरुमत्ता या नहीं गुरु के प्रस्ताव कहा जाता था। और जो सिख थे इन्होंने राखी व्यवस्था अपनाई या नहीं भू राजस्व का 20 प्रतिशत भाग इसमें लिया जाता था, एक बट्टा पाँच भाग या नहीं हम कह सकते हैं मराठों के ही चौथ की तरह था यह, जिसके अंतर्गत किसानों को, को उपज की 20 प्रतिशत के रूप में लेकर बदले में उन्हें संरक्षण प्रदान किया जाता था। आइए प्रश्न नंबर सात, मराठा शासन दक्कन के पार विस्तार क्यों करना चाहते थे? मराठा शासक निम्न कारणों से दक्कन के पार अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहते थे। नंबर एक, मराठा सरदारों को शक्तिशाली सेनाएँ खड़ी करने के लिए संसाधन मिल सके। नंबर दो चीज एक बड़े क्षेत्र में शासन स्थापित करने के लिए। नंबर तीन, उत्तरी मैदानी भागों में उपजाऊ क्षेत्रों पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए। नंबर चार, अधिक से अधिक चौथ तथा प्रदेशमुखी वसूल करने के लिए। आइए देखें प्रश्न नंबर आठ, आसफ जाह ने अपनी स्थिति को मज़बूत बनाने के लिए क्या क्या नीतियाँ अपनाई? आसफ जाह द्वारा अपनाई गई जो नीति थी अपनी स्थिति को मज़बूत करने के लिए वह निम्न प्रकार थी। नंबर एक, आसफ जाह अपने लिए कुशल सैनिकों तथा प्रशासकों को उत्तर भारत से लाया था। नंबर दो, उसने मनसबदार नियुक्त किए और जिन्हें जागीरें प्रदान की। नंबर तीन, हैदराबाद राज्य पश्चिम की ओर मराठों के विरुद्ध और पठारी क्षेत्र में स्वतंत्र तेलुगु सेना नायकों से युद्ध करने के लिए कूटनीति का सहारा लिया। प्रश्न नंबर नौ देखें कि क्या आपके विचार में आज महाजन और बेकर उसी तरह से प्रभाव रखते हैं जैसा कि अठारहवीं शताब्दी में रखा करते थे? हमारे विचार में आज महाजन और बेकर उस तरह के प्रभाव नहीं रखते, क्योंकि अठारहवीं शताब्दी में महाजन और बेकर निम्न प्रकार से राज्य को प्रभावित करते थे। नंबर एक, राज्य ऋण प्राप्त करने के लिए स्थानीय सेठ, साहूकार और महाजनों पर निर्भर था। नंबर दो चीज, साहूकार महाजन लोग लगान वसूल करने वाले इजारूदार इजारे दारू को पैसा उधार देते थे और बदले में बंधक के रूप में जमीन रख लेते थे। नंबर तीन चीज, साहूकार महाजन जैसे कई नई सामाजिक समूह राज्य की राजस्व प्रणाली के प्रबंध को भी प्रभावित करते थे, प्रबंधन को भी क्या करते थे, प्रभावित करते थे। इस प्रकार से हमने चर्चा की कक्षा सात में जो हमारा अतीत है उसका पाठ नंबर दस है, जिसमें कि हमने चर्चा की कि अठारहवीं शताब्दी में नए राजनीतिक गठन के अभ्यास प्रश्नों पर हमने चर्चा की। और इस प्रकार से जो कक्षा सात का हमारा NCERT हमारा अतीत है, यह इस पर हमने चर्चा पूरी कर ली है। अगर आप चाहें तो हमारे इन सभी चर्चाओं को लगभग दो दो भागों में हमने पाठ आधारित चर्चा की है और लगभग एक चर्चा हमने इनके अभ्यास प्रश्नों पर की है। इस प्रकार से लगभग तीस भागों में हमने पूरे कक्षा सात के हमारा अतीत को पढ़ा है और साथ ही हमारे YouTube channel के प्लेलिस्ट पर अनेक चर्चाएँ हैं जो आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में भी काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। अगर आप लोगों को यह चर्चाएँ अच्छी लगी तो आप अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं जल्द ही। जय हिंद, जय भारत।